ये जॉली एलएलबी कुछ कन्वर्सेशंस हैं जो कि आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ, जिसके थ्रू आज हम English सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला है, क्या नाम बताया आपने? What did you say your name was? What did you say your name was? Ji jolly jolly कहते हैं मुझे। Everyone calls me Jolly. Everyone calls me Jolly. Jolly Jolly कहते हैं मुझे। कहाँ से एलएलबी की है आपने? यहाँ पर जज साहब पूछ रहे हैं जॉली से, where did you get your law degree? Where did you get your law degree? कहाँ से एलएलबी की है आपने? ये पीआईएल डाल दिया है आपने। जज साहब बोल रहे हैं you filled this PIL, you filled this PIL, ये पीआईएल डाल दिया है आपने। अपील को एप्पल लिख रखा है आपने। You have typed apple instead of appeal. You have typed apple instead of appeal. Appeal को एप्पल लिख रखा है आपने। प्रोसिक्यूशन को प्रोस्टिट्यूशन लिख रखा है आपने। And prostitution instead of prosecution, and prostitution instead of prosecution, prosecution को प्रोस्टिट्यूशन लिख रखा है आपने। बच्चे का दिल रखने के लिए डॉक्टर साहब ने उसे अंदर बुला लिया। यहाँ पर अरशद वारसी जज साहब को बोल रहे हैं अपने क्लाइंट के लिए, जिसने अपने बच्चे के साथ मिलकर एक व्यक्ति का ऑपरेशन किया था। तो यहाँ पर वो जज साहब से बोल रहे हैं, he insisted and that's why the doctor let him in. He insisted and that's why the doctor let him in. बच्चे का दिल रखने के लिए डॉक्टर साहब ने उसे अंदर बुला लिया, लेकिन बच्चे ने पेशेंट को हाथ तक नहीं लगाया। But the boy did not touch the patient. But the boy did not touch the patient. लेकिन बच्चे ने पेशेंट को हाथ तक नहीं लगाया। यहाँ पर वो सबूत दे रहा है जिसका ऑपरेशन हुआ था। ये सबूत है madam. Here's the evidence ma'am. Here's the evidence ma'am. ये सबूत है मैडम। यह क्या है? What is this? What is this? यह क्या है? सबको स्ट्रगल करना पड़ता है यार। यहाँ पर अमृता राव अरशद वारसी से बोल रही हैं, everybody has to struggle, everybody has to struggle, सबको स्ट्रगल करना पड़ता है यार। तू इकलौता नहीं है। You are not the only one. You are not the only one. तू इकलौता नहीं है। बहुत बड़ी गलती हो गई मेरे से जो तेरे जैसा झंडू वकील कर लिया मैंने। यहाँ पर वो व्यक्ति अरशद वारसी को बोल रहा है जिसने अपना वकील उन्हें किया था। The worst mistake I did was to appoint you as my counsel. The worst mistake I did was to appoint you as my counsel. बहुत बड़ी गलती हो गई मेरे से जो तेरे जैसा झंडू वकील कर लिया मैंने। आज तक तो किस भी नहीं करने दिया तूने मुझे। यहाँ पर अरशद वारसी अमृता राव से बोल रहे हैं, you have never let me kiss you, you have never let me kiss you. आज तक तो किस भी नहीं करने दिया तूने मुझे, करने दूंगी भी नहीं। And I will never will, and I will never will, करने दूंगी भी नहीं।
बाप का माल है। यहाँ पर अमृता राव अरशद वारसी से बोल रही हैं, I am not your personal property, I am not your personal property. बाप का माल है क्या? मुझे इंडिया का सबसे बड़ा वकील बनना है। यहाँ पर अरशद वारसी बोल रहे हैं, I want to be the best lawyer in India, I want to be the best lawyer in India. मुझे इंडिया का सबसे बड़ा वकील बनना है। मीडिया जिसके आगे पीछे लेफ्ट राइट दौड़ती रहे, someone the media loves, someone the media loves. यहाँ पर आप शॉर्टकट में बोल सकते हैं, मीडिया जिसके आगे पीछे लेफ्ट राइट दौड़ती रहे, someone the media loves. Next है, जब कोर्ट रूम में घुसे तो हल्ला मच जाना चाहिए। Someone who creates a sensation when he enters the court, someone who creates a sensation when he enters the court. जब कोर्ट रूम में घुसे तो हल्ला मच जाना चाहिए। ये चाहिए मुझे। यहाँ पर अरशद वारसी बोल रहे हैं कि ये चाहिए मुझे, that was I really want, that was I really want, ये चाहिए मुझे। जगदीश त्यागी उर्फ जॉली ने अब कोर्ट में एक एफिडेविट देकर सनसनी फैला दी है। ये एक न्यूज़ की हेडलाइन है। Jagdish Tyagi otherwise known as Jolly has created a sensation by filling an affidavit. Jagdish Tyagi otherwise known as Jolly has created a sensation by filling an affidavit. Jagdish Tyagi उर्फ जॉली ने अब कोर्ट में एक एफिडेविट देकर सनसनी फैला दी है। यहाँ पर कुछ एडवोकेट अरशद वारसी को कुछ एडवाइस दे रहे हैं। Think practical, think practical, practical सोचो। प्रैक्टिकलिटी गई गधे के पिछवाड़े में। To hell with practicality, to hell with practicality, practicality गई गधे के पिछवाड़े में। मुझे तो बस अभी लड़ना है। I want to fight this case, I want to fight this case. मुझे तो बस अभी लड़ना है। I want to fight this case. दो कौड़ी के हो। यहाँ पर बोमन ईरानी अरशद वारसी को बोल रहे हैं कि तुम छोटे वकील हो, यू आर ए नोबडी। दो कौड़ी के हो, यू आर ए नोबडी। क्या कर लोगे तुम, what can you do, what can you do, क्या कर लोगे तुम। मेरठ का हूँ, I am from Meerut. Friends यहाँ पर थोड़ा गलती हो गई है, I am from Meerut होगा, I am from Meerut, Meerut का हूँ। अपनी पे आ गया ना तो गुड़ का गुड़गांव बना दूंगा। If I want I can turn your life upside down, if I want I can turn your life upside down. अपनी पे आ गया ना तो गुड़ का गुड़गांव बना दूंगा। फ्रेंड्स ये एक स्लोगन है, अगर अपनी पे आ गया तो मैं ये कर दूंगा। इसको आप कह सकते हैं if I want I can turn your life upside and down, यानी कि तुम्हारी ज़िंदगी में उतार चढ़ाव ला दूंगा, ये कह सकते हैं आप। नेक्स्ट है तुम गवाही दो या ना दो, whether you testify or not, whether you testify or not, तुम गवाही दो या ना दो, मैं तो सच ढूंढ के ही निकालूंगा। I will find the truth, I will find the truth, मैं तो सच ढूंढ के ही निकालूंगा। ये जॉली कौन है? यहाँ पर बोमन ईरानी से कुछ एडवोकेट्स पूछ रहे हैं कि who is Jolly, who is Jolly, Jolly कौन है।
वह कुछ नहीं है। He is nothing, he is nothing, वह कुछ नहीं है। कान के नीचे दूंगा तो तेरी सात पुश्तें बहरी पैदा होंगी। यहाँ पर अरशद वारसी बोमन ईरानी को कोर्ट में लड़ते समय बोल रहे हैं। I slap you so hard all your descendants will turn out deaf. I slap you so hard all your descendants will turn out deaf. कान के नीचे दूंगा तो तेरी सात पुश्तें बहरी पैदा होंगी। मैं इसको यहीं पीटूंगा। I will beat him to pulp. आप ये भी कह सकते हैं I will beat him to right here. I will beat him to right here. मैं इसको यहीं पीटूंगा। नेक्स्ट है चुप रहेगा नहीं रहेगा। यहाँ पर जज बोल रहे हैं अरशद वारसी से, चुप रहेगा या नहीं रहेगा। Shut up will you, shut up will you, चुप रहेगा या नहीं रहेगा। नेक्स्ट है अरशद वारसी बोलते हैं जज साहब से, कई बार यह डायलॉग सुना है, कानून के हाथ लंबे होते हैं। I have often heard of the wide reach of the law. I have often heard of the wide reach of the law. Friends, ये लाइन बहुत ज़्यादा यूज़ होती है। कई बार यह डायलॉग सुना है, कानून के हाथ लंबे होते हैं। I have often heard of the wide reach of the law. Next है बकवास है ये सब। This is rubbish, this is rubbish, बकवास है ये सब। फ्रेंड्स, तो ये थे कुछ क्वेश्चंस। दुनिया की बड़ी-बड़ी यूनिवर्सिटीज़ में इसी तरह से कई सारी लैंग्वेज सिखाई जाती हैं, जिससे लोग दो महीने के अंदर हर एक लैंग्वेज को बहुत ही आसानी से सीख जाते हैं। तो यदि आप इसी तरीके से English सीखेंगे तो आप मेरा यकीन मानें कि बहुत जल्द आप भी एक fluent english बोलने लगेंगे। इसके साथ ही मैं आपको डेली कहता हूं कि आप एक पेज राइटिंग करें। राइटिंग करने से आपकी writing skills, listening skills and mental skills बहुत ही ज़्यादा एक्टिव होती है, जिससे आपको कोई भी लैंग्वेज सीखने में बहुत ज़्यादा आसानी होती है। तो अगर आपको मेरा वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो मेरे वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको वीडियो को देखने की कोशिश करें, क्योंकि जब किसी सेंटेंस को आप बार-बार देखेंगे तो आपके दिमाग में बैठ जाएगा, फिर आपको उसे याद नहीं करना पड़ेगा। जहाँ पर उसकी ज़रूरत होगी आपके दिमाग से ऑटोमेटिक English ही बाहर आएगी। तो इस सेंटेंस को कम से कम आठ बार ज़रूर देखें, हर दिन आठ बार, हर दिन आठ बार, हर वीडियो को देखें। आप मेरा यकीन माने बहुत ही ज़्यादा बहुत अच्छी English बोल पाएंगे।